वास्ट अब गाईज वेलकम अगें मशीन लेर्निंग सीरीज यह आज हमारे लेक्चर नमबर टैन है इसमें हम क्रॉस ब्रेडेशन के बारे में पढ़ेंगे चलिए में स्टार्ट करते हैं कि क्रॉस ब्रेडेशन क्या होता है जैसा कि आप एगराम में देख पा रहे हैं कि यहां पर जो हमने यह रो बनाई है उसमें हमारे 1099 नमबर है 123456789 जैसा कि आप नीचे ले में देख पा रहे हैं कि सपोस करिए यह आपका ओवरॉल डाटावेस है और यह नीचे वाला भी ओवरॉल डाटावेस हैं तो इस क्रॉस व्रीडेशन क्या करते हैं कि यहां पर देख दो 3 फॉल्ड क्रॉस व्रेडेशन है यहां पर हम k भी लिख सकते हैं यहां पर k की वैलू मतब यहां फॉल्ड लेना चाहता है हम समझेंगे कि फ्रीफोल्ड मतलब क्या होता है तुके, three fold का मतलब कि जो आपका overall database है ना, उसको तीन-तीन पार्ट में, part में divide कर दो, जैसे ये थीन पार्ट, जैसे ये थीन पार्ट, जैसे ये थीन-तीन पार्ट में distribute कर दो, उसके बाद, first जो three है ना, उसको आप बनाव testing, sorry, उसको बनाव testing data, and और remaining को बनाव, जैस फूर से लेकर 9 को training data ओके कैने के लिए मतलब जो भी आप model बना रहे हो जिसमें 1 से लेकर 3 तक data को आप use करोगे as a testing और 4 से लेकर 9 तक data को use करोगे as a training ओके फिर next iteration में क्या होगा कि 4 से लेकर 6 तक आप use करोगे as a testing और 1, 2, 3, 7, 8, 9 as a training data set ओके फिर next iteration में आप 7, 8, 9 को as a testing data set use करोगे और 1 से लेकर 6 तक as a training data set use करोगे ओके जबी भी आप जैसे आपने first ले जो data set था उसमें 1 से लेकर 3 तक को testing दिया था और remaining को training दिया था उसको जब आप करोगे उसमें से कुछ error estimate करेंगे हैं ठीक है कि उसमें कितना error निकला तो समझ ले even error estimate हुआ ओके फिर इसी तरीके से आपने जब next वाले iteration में किया तो e2 error estimate हुआ इसके आप next iteration में किया तो e3 error estimate हुआ ओके इसमें गौर करने कि ये बात है कि हम different different data से model को train करते हैं जिससे हमारे model की efficiency काफी अच्छी हो जाए अब देख रहे होंगे कि कभी भी जो training data set है वो repeat नहीं होगा जैसे अभी हमने पहले 123 किया था इसके बाद 456 किया था एसर टेस्टिंग फिर हमने 789 किया थे टेस्टिंग मतलब हम different data से model को train करते हैं फिर हम लोग एक accuracy find out करते हैं इससे model की आप हो सकते हो की efficiency और perfection कफी अच्छा हो जाता है अज़े prediction में तो ऐसे हमारा cross validation काम करता है इन 3 folder cross validation में आप यह पर 4-5 कुछ भी ले सकते हो उसके according आपको data को distribute करना पड़ेगा अगर आपको यह वीडियो समझ में आया और अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करो comment करो subscribe करो अगर कोई भी वीडियो में गलती है तो प्लीज कमेंट करो अगर आप कमेंट करो को तो हमें पता चल पाएगा कि हम लोग आने लाली वीडियो में कैसे सुधार कर सकते हैं तो आप प्लीज वीडियो पर comment और like करें और subscribe जरूर करें so thank you for watching guys